हेई welcome back to our channel दोस्तो अचके इस वीडियो में हम बात करने वाल है how to enable full screen डिस्प्ले यानि कि इस डिबाइस में navigation पर हाइड करके full screen के सेट कैसे करें full screen डिस्प्ले सेट करने के लिए सबसे पहला अपको phone के settings में यहना होगा phone settings ओपेन करने के बाद यहां search bar पे find करेंगे navigation navigation लिखते ही आपके समने एक instruction आएगा इस पर क्लिक करके आप सिधा system navigation में या सकते हैं या तो phone settings ओपेन करने के बाद scroll करते हुए नीचे नीचे आई है इसके बाद system settings पर tap करेंगे दोस्तो system settings के अंदर आपको navigation features देखने को मिल जाएगा by default यहां आप बटन सिलेक रहते हैं अगर आप बटन से full screen में बदलना चाहते हैं तो गेस्टार सिलेक कीजिए learn gesture full screen कैसे यूज करना है अगर आपको पाता है तो cancel करिए नई तो learn पे tap करके full screen के सार यूज करना सिखिए number one swipe in from left और right अगर आपको back करना है तो left और right साइड से इसी तरीके से swipe करना होगा फिर आप किसी भी application या setting से back जा सकते हैं number two swipe up from the bottom निचे से अगर हम जल्दी swipe करेंगे तो आप सीधा home page में चले आएंगे number three swipe up from the bottom of the screen and then hold यानि की नीचे से swipe करके pause करना है फिर आपने जो recent application यूज किया है वो चले आएगा number four swipe left और right along the bottom edge of the screen left और right साइड में guesser बार को swipe करके एक recent application से दूसरा application में जा सकते हैं दोस्तो इस तरीके से guesser tutorial से full screen यूज करना सीख जाएंगे इसके बाद hide guesser guide bar को turn on करके नीचे जो guesser बार दिख रहा है उसे आप hide कर सकते है switch to previous app यहां से अगर हम guesser bar को left और right साइड से swipe करके hold करेंगे तब previous recent application open हो जाएगा तो दोस्तो इसी तरीके से अब अपने phone पर full screen यूज कर सकते हैं उम्मीद करते हूं कि ए वीडियो आपके लिए बहुत देल भूलता तो इस वीडियो को लाइक करके हमारा चैनल सबसे करना ना भूलें